अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो जी क्या हाल चाल है आप सबकी? उम्मीद आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया था आज दोपहर से और दोपहर में जी मैं लंच कर रही थी यहाँ पे कड़ी चावल का, क्योंकि ये रात में खाने में बने थे तो फिर मैंने दोपहर में यही खा लिया। और फिर उसके बाद जी यहाँ पे मेरा जो मैंने velvet का ड्रेस लिया था उसे बैठी स्टिच कर रही थी। वैसे भी विंटर्स तो ख़त्म हो चुके हैं तो बस मेरा टाइम लगा तो फिर मैंने कहा कि चलें मैं इसे स्टिच कर लेती हूँ, क्योंकि जब नेक्स्ट ईयर मंथ आएँगे, ये विंटर्स आएँगे तो पता नहीं मेरा पास टाइम होगा इसे स्टिच करने का कि नहीं। तो फिर मैंने सोचा कि चलें अभी इसे स्टिच कर लेती हूँ, क्योंकि इतना काम नहीं था मेरे पास घर का तो पर्स वगैरह से आज मैंने छुट्टी ली हुई थी तो वो मुझे नहीं बनाने थे। तो फिर मैंने कहा कि चलें बैठ के ना जी हम अपना ड्रेस स्टिच कर लेते हैं। और फिर मैंने इसको जी पूरा स्टिच किया। यहाँ पे बस लेसेस वगैरह रह गई थी, वो मैंने लगाई हैं। तो बहुत अच्छा लग रहा था तो फिर फ़ाइनल लुक दिखा ही नहीं सकी आपको, क्योंकि मेरे मोबाइल में से जो बैटरी थी वो ख़त्म हो गई थी। तो फिर मैंने चार्जिंग पे लगा दी और फिर बाद में जी मैं भूल गई इसकी वीडियो फ़ाइनल लुक आपको दिखाना। तो जब पहनूँगी तब मैं आपको दिखा दूँगी, क्योंकि अभी तो शायद मैं नहीं पहनूँ, अगर पहना तो फिर मैं आपको दिखा दूँगी। तो फिर उसके बाद जी यहाँ पे फिर मैंने बैठ के ये वाली गेम खेली। आ, ये मीरब का <laughs> मोबाइल है, क्योंकि वो मेरा मोबाइल पकड़ती रहती है, अपने बाबा का भी उसने मोबाइल ख़राब कर दिया हुआ है दसर जी का, तो इसलिए फिर उसके बाबा ने उसे ये <laughs> छोटा सा मोबाइल ला के दिया। तो ये मेरे पास बचपन में था और मैं जी गेम ये वाली मैं बहुत ज़्यादा खेली हूँ। तो ये भी उसने तोड़ दिया, इसको भी मैंने टेपें शेपें लगाई हुई थी। तो फिर मैंने ये थोड़ी सी अपनी गेम एंजॉय की। और फिर मैं नीचे वाले रूम में बैठी हुई थी, मूवी बड़ी अच्छी लगी थी, तो फिर मैं मूवी देख रही थी, तो साथ मुझे लगी थी भूख, क्योंकि तकरीबन तो शाम के बज गए थे, छः सात बज गए थे। तो फिर मैंने सोचा कि चले नूडल्स बैठ के यहीं पे बनाते हैं। तो यहाँ पे जी ये वाली मेरे पास नूडल्स थी और यहाँ मैंने पानी में मसाला डाल के रख दिया था। तो मैंने कहा कि चले साथ साथ मूवी भी इंजॉय होती रहेगी और हम अपनी नूडल्स भी बनाते रहेंगे। अच्छा विंटर्स का ना ये फ़ायदा होता है सर्दियों का कि <laughs> खाना अगर इस तरह की नूडल्स वगैरह बनानी है या चाय वगैरह गर्म करनी है तो अपने पास हीटर पड़ा होता है तो वहीं पे बैठ के गर्म कर लेते हैं और नूडल्स भी बन जाती है और मूवी भी हम हमारी मिस नहीं होती। तो <laughs> विंटर्स का ये फ़ायदा है। वैसे गर्मियों में अगर इस तरह का कुछ खाना बनाना हो, नूडल्स बनानी हो या चाय वगैरह गर्म करनी हो तो किचन में ही जाना पड़ता है, क्योंकि एक तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है और ऊपर से हीटर तो नहीं ना रूम में जला सकते, तो फिर किचन में जाना पड़ता है। तो तो बस यहाँ पे जी फिर मेरी नूडल्स बन गई थी, मैंने अपनी नूडल्स इंजॉय की और फिर मेरी मूवी भी ख़त्म हो गई थी। तो फिर मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूँ, तो फिर मैं ऊपर वाले रूम में आ गई और फिर मैंने आके जी अपने dressing table की अच्छी खासी <laughs> क्लीनिंग की है, डीप क्लीनिंग की है, मेकअप की की है। तो थोड़ी बहुत मैंने dressing table की भी कर ली, क्योंकि जो मेरा मेकअप एक्सपायर हो चुका था वो मैंने निकाल के फेंक दिया और कुछ मेरा जो फेवरेट था या जो मुझे रोज़ में यूज़ होता है, क्योंकि अक्सर वगैरह लड़कियाँ आ जाती हैं मेकअप करने के लिए, तो वो मुझे अर्जेंट जो चाहिए होती है चीज़ें वो मैंने निकाल के dressing table पर रखी। कुछ टूट चुकी थी जो कि मीरब ने तोड़ी हुई थी, वो भी मैंने उठा के फेंक दी, क्योंकि फिर वो बहुत ज़्यादा ना मैसी हो जाता है मेकअप बॉक्स में, तो वो फिर मैंने फेंक दी थी। और यहाँ पे जी ये मेरी लिपस्टिक्स पड़ी हुई हैं और इस वाले सेक्शन में मैंने सारे आईलाइनर रख दिए हैं, ग्लिटर्स वाले और मैट वाले आईलाइनर रख दिए। और इसमें जी कुछ मेरे ब्रेसलेट्स हैं और जी ये मेरे पास एक की चेन पड़ी हुई है, ये मुझे बहुत अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है। इसमें ना ये जो इसके साथ ये बोटल्स हैं ना, इसमें स्टार डले हुए हैं, तो मेरा दिल करता है मैं इनमें से ये निकाल के ना बोटल्स तो इनके इयरिंग बना लूँ, मुझे इतने अच्छे लगते हैं। और एक ये वाली थी, ये वाली मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट की थी, तो ये तब उन्होंने गिफ्ट की थी जब मैं <laughs> प्रेग्नेंट थी, तो तब उन्होंने दी थी, क्योंकि एक हाथी एक हाथी का बेबी है, <laughs> तो उन्होंने मुझे चढ़ाने के लिए ये की चेन गिफ्ट की थी और ये मेरे पास सबकी पड़ी हुई है, तो आज फिर मैंने इसको चाबी में डाल लिया। और ये लोशन पड़ा हुआ था और पता नहीं <laughs> ये यहाँ पे क्या करा मैंने, जब मुझे लगता है मैंने dressing table की डीप क्लीनिंग किया ना, तब मैंने इसे यहाँ पे रख दिया। तो ये मीरब का है। और फिर उसके बाद जी मैं चली गई थी pizza लेने के लिए। हस्बैंड आ गए थे, तकरीबन रात के बज गए थे दस, तो फिर भूख लगी हुई थी क्योंकि डिनर तो हम लोगों ने किया नहीं, तो कुछ गेस्ट भी आए हुए थे, तो फिर मैंने हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम ना आज pizza ले आते हैं। तो फिर मैं उसी वाले रेस्टोरेंट पे गई थी जहाँ मैं बिरयानी खाने भी गई थी और लास्ट टाइम यहीं से हम लोगों ने pizza भी लिया था, मैंने व्लॉग में दिखाया था। तो फिर यहाँ पे जी मैं जा रही थी pizza लेने और साथ मेरा छोटा भाई भी था, कज़न भी था, तो हस्बैंड और कज़न जी ऑर्डर देने चले गए थे और मैं यहाँ पे बैठ के जी ऑर्डर का वेट कर रही थी और साथ मैं इनका मेन्यू पढ़ रही थी, क्योंकि इन्होंने मेन्यू <laughs> बहुत बड़ा कैलेंडर लेके ना इस तरह लगाया हुआ है। तो बस यहाँ पे बैठी, मैं अकेली बैठी हुई थी और मैं वेट कर रही कर रही थी यहाँ पे बैठ के। और फिर जी मेरा वेट ख़त्म हुआ, आधे घंटे बाद जी हम लोगों को अपना ऑर्डर रिसीव हो गया। हम लोगों ने पैक करा लिया था, घर ही ले आए थे। और जी हम लोगों ने लिया क्या था वो भी मैं आपको <laughs> बता देती हूँ। तो यहाँ पे हम लोगों ने ये दो pizza ऑर्डर किए थे और साथ ही जी कोक और ये मलाई बोटी pizza थे। आ, मैंने मंगाया था टिक्का <laughs> बोटी pizza, तो हस्बैंड ने जी मलाई बोटी pizza यहाँ पे ऑर्डर कर लिया था तो ये बड़े ही कोई मज़ेदार थे। और मैंने इन पे एक फ़नी शॉर्ट्स भी बनाए थे मेरे यूट्यूब पे और आप सबने वो इतने पसंद किए हैं। Thank you so much तो <laughs> इस वीडियो को बनाने में ना तकरीबन एक से दो घंटे लग गए थे फ़नी वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि हम लोग को समझ नहीं आ रही थी हम लोगों ने बात क्या करनी है। तो फ़नी तो वीडियो हम लोग नहीं बनाते तो मैंने शॉर्ट आउट शॉर्ट्स बनाया था फ़नी यूट्यूब पे वो भी अपलोड है। तो फिर उसके बाद जी मेरा दिल किया कि मैं मेहंदी लगा लूँ, क्योंकि मैंने यूट्यूब पर एक शॉर्ट्स डाला था मेहंदी लुक का। तो वहाँ, उस, वहाँ पर ना मुझे किसी ने कमेंट किया कि आप ही आप ना मेहंदी लगाया करो, आपके हाथों पे बड़ी सूट करेगी। और फिर उसके बाद जी मैंने डीप क्लीनिंग की थी तो यहाँ पे मेरा ये ड्रोस पड़ा हुआ था, प्लास्टिक का है ये। तो इसको ना जी मैंने वॉश किया था तो इसको सारा मैंने उधेड़ दिया था। तो अभी एक हाथ पे मेरे मेहंदी लगी हुई थी और मेहंदी वाले हाथ से जी मैंने अपना मोबाइल पकड़ा हुआ था और ये ड्राई हो गया था तो फिर मैंने कहा कि चलें अभी इसको ना जोड़ लेते हैं, ठीक कर लेते हैं। तो मैंने फिर आप लोगों के साथ भी शेयर कर लिया। अच्छा मेरे पास ये बॉक्स जो है ना वो इसको तकरीबन हो गया है चार चार, साढ़े चार साल हो गए हैं मेरे पास ये वाला बॉक्स है और ये मेरे मेरे लिए इतना कोई हेल्प करता है ना मेरी चीज़ों के लिए। मेरी जो पिन होती है ना हिजाब पिन, वो हर बार गुम जाती थी। मैंने ली है, पैकेट रखा है और मुझे याद नहीं वो कहाँ पे रखा है। और इसमें वाले ड्रोज़ में मैं अपनी हिजाब पिन मैंने लेके रखी है और अभी तक वो वैसी की वैसी हैं, गुमी नहीं है। जो टूटी हैं वो अलहदा है, जो न्यू है ना वो इसी में ही पड़ी रहती हैं, कहीं पर भी नहीं गुमती। और मैंने इसमें अपनी हेयर पिन भी रखी होती हैं, अपने रिंग वगैरह भी रखी होती हैं और काफ़ी ज़्यादा मैं इसमें अपनी चीज़ें रख लेती हूँ। तो जब ये ज़्यादा गंदा हो जाता है तो फिर मैं इसको सारा उधेड़ के ना खोल के इसकी, तो फिर मैं इसको वॉश कर लेती हूँ साबुन से, बिल्कुल न्यू हो जाता है। तो बस इसी को अभी बैठी मैं यहाँ पे सेट कर रही थी और ये सेट हो गया और बड़ा अच्छा लग रहा था।
तो जी यहाँ पे मैंने आपको दिखा दिया इसकी फ़ाइनल लुक, ये इस तरह का लगता है। और बाद में जी मैं इसमें अपनी जो चीज़ें मैंने इसमें से निकाली हैं वो मैं इसको साफ़ वगैरह करके मैं इसमें रख दूँगी, क्योंकि अभी तो एक हाथ में मेहंदी लगी हुई थी। तो ये इस तरह का ये लगता है, बड़ा मेरे लिए इसने हेल्प की हुई है, मेरी चीज़ों को इसने सेफ़ रखा हुआ है। और फिर उसके बाद जी मैंने अपनी मेहंदी वाला हाथ वॉश कर लिया था, क्योंकि अभी सबने सोना था तो मेरे हस्बैंड नीचे परसों का काम बैठे कर रहे थे, तो फिर मैंने उनके ऊपर आने से पहले पहले मैंने अपना हाथ वॉश कर लिया था, क्योंकि उन्होंने फिर डांटना था कि तुमने हाथ में मेहंदी लगाई और स्मेल स्मेल आ रही है। तो फिर मैंने ना हाथ अपना वॉश किया और ये था इसका जी फाइनल रिज़ल्ट। तो आज का व्लॉग मेरा ये था जी, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।